हालो और वेल्कम फ्रेंड्स गूगल डॉक की बात करेंगे आज हम गूगल डॉक यानि गूगल का डॉक्मेट जो आलाइन हम यूज करते हैं तो मैंने ओपन करके रखा हुआ है यह देख सकते हैं और यहाँ पर एक ब्लैंक डॉक्मेंट हमें लेना है ठीक है पहले मैं यहाँ पर ब्लैंक डॉक्मेंट लेता हूँ फर इसमें कुछ बहुत इंट्रेस्टिंग फीचर्स हैं उसके बारे में आपको बताता हूँ तो यहाँ पर ब्लैंक डॉक्मेंट पर कर दिया है क्लिक अब interesting feature क्या है भाई इसमें तो वो आपको बता देता हूँ देखिए यहां से हमें कहां जाना है tools पे जाना है और tools पे जाने के बाद यहां आपको मैंने एक video और बनाया है voice typing यह जो दिख रहा है ना यहां पर आपको जाना है इसकी shortcut की control shift s होती है अगर आप इसको activate करना चाहते है तो तो अभी इस पर कर दीजे click और अब मैं बोलने वाला हूँ तो शुरू किया जाए चली Hello and welcome friends, today we are going to learn about Microsoft Excel and Microsoft Access and also about the Google Doc तो देख सकते हैं यहां पर exactly जो हमने बोला वो type होकर आने लगा है यह देख सकते हैं जो मैं बोलना हूँ वो भी type हो रहा है देखिये इसनी ठीकर तो उमीद कर रहा हूँ कि ये feature आपके लिए काफी कारगर होगा और आपको लिखना निक पड़ेगा टाइप नहीं करना पड़ेगा देखिए मैं पोलता जा रहा हूँ और ये लिखता जा रहा है खुद ये लिखता जा रहा है डिपेंड करता है आपको internet के speed पर भी और get add on पर कर दीजिए क्लिक यहाँ पर यहाँ पर आपको तमाम तरह के templates ये docs दिखाई पड़ रहा है अब यहाँ पर आपको जो भी docs की जरुवत हो जिस भी तरह के docs की जरुवत हो आप ले सकते हैं यहाँ पर math टाइप दिया हुआ है और नीचे लिखा हुआ है easily write math equation अगर आपको math का equation लिखना है तो easily आप इसको use कर सकते हैं इस पर click कीजिए यह download होगा और इसको install कर लिए जैसे ही आप install करने के लिए जाएंगे तो इस continue लिखेगा और continue कर दीजिए इसको यहाँ से अब यह download होने लगेगा थोड़ी देर में यह download हो जाएगा अब इसको किस account से download करना चाहते है तो मालेजिए मैं इसी account से download करना चाहता हूँ यहाँ पर आएगा एक verification code आपको और आप उस code को यहाँ पर आपको डालना पड़ेगा 3.9 है तो इसको verify करना पड़ेगा तो यह verify हो जाएगा और फिर आप इसको allow कर दें और फिर यहाँ से done पर click कर दें अब यहाँ पर जब आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको यह math का feature दिखना ही पड़ेगा आप देखिए यह activate है जो हमने यहाँ से tools पर जाकर इसे activate किया था voice typing को तो इस पर मैं दोबारा click कर देता हूँ ठीक है तो यह deactivate हो जाएगा ठीक है अब इसे मैंने deactivate कर दिया है अब यह नहीं आएगा तो यह इस तरीके से हो गया अब हमें क्या करना है यह add on पर जाना है और add on पर जाकर के यह math type दिया हुआ है ठीक है और यहाँ पर जो भी आपको math का equation लिखना है यहाँ पर आसानी के साथ लिख सकते हैं यहाँ पर click किया है मैंने और देख सकते हैं यह walking लिखा हुआ आ रहा है और अब यहाँ पर click here to sign in using google तो यहाँ पर आपको एक बर sign in होना पड़ेगा जिस भी account से आप sign in होना चाहते है इस account से sign in हो जाईए यहाँ पर जो भी आपको math का equation लिखना है यहाँ से बहुत ही आसानी के साथ आप लिख सकते हैं तो जैसे माल लीजिए कि हमें यह लिखना है under root तो यह under root बनाया हमने under root 5 कर दिया तो यह देखिए under root 5 आगया और इसको जो है हम divide करना चाहते हैं तो यहाँ पर divide के shine आगया और फिर यहाँ पर जो भी आपको लिखना हो जैसे माल लीजिए 7 या कुछ भी इस तरह की चीज़े लिखनी हो और देख सकते हैं यहाँ पर देखिए यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस तरह की चीज़े भी आएंगी आपके पास और आप यहाँ से भी चीज़ों को ले सकते हैं और चीज़ों को कर सकते हैं और इंसर्ट करा सकते हैं तो यहाँ पर जैसे इंसर्ट पर क्लिक किया तो यह सारी चीज़े डिर्कली आ जाएंगी कहाँ पर आपके स्क्रीन पर तो यह देख सकते हैं आप यह add-on फीचर का यह जबरदस्त फाइदा है और इसको उठाईए और जहां भी आपको रखना हो इसको put करना हो तो वहाँ पर रख सकते हैं तो यह इस तरह से हो जाएगा फिर इसको आप जहां चाया वहाँ ले जा सकते हैं वीडियो आपके समझ में जरूर आई होगी अगर वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर कर सकते हैं थैक्यों पर वाचिन देस वरिए